नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है गंगाराम and you are watching astrology and solution दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा नेलम रतन के साथ कौन सा रतन धारन करना चाहिए और कौन सा रतन धारन नहीं करना चाहिए दोस्तो मान्यता है कि नेलम रंक को राजा और राजा को रंक बनाने की शक्ति अपने अंदर रखता है निलम इस दुनिया का बहुत जादा sensitive, बहुत जादा समवेदन शील रतन है, इसलिए निलम के साथ क्या रतन धारन करना है, क्या नही धारन करना है, इसका विचार करके ही आगे बढ़ना चाहिए इससे पहले मैं आज का विशे सुरू करूँ, मैं आपको बता दूँ विदि आप जोतिस के दुआरा अपनी किसी भी समश्चा का समधान चाहते हैं या आप राशी रतन खरीदना चाहते हैं आप हमारे कारियाले से संपर्क कर सकते हैं हमारा फोन नंबर, हमारा वाटसप नंबर डिस्क्रप्शन में दे दिया गया है दोस्तो शुरू करते हैं आज का विशे दोस्तो नेलम रतन के साथ में पुखराज, मूंगा और मानिक यह तीन रतन बिल्कुल भी धारन नहीं करने चाहिए दोस्तो नेलम के साथ में आप पन्ना बड़े शौक से पहन सकते हैं नेलम के साथ में आप डाइमंड पहन सकते हैं डाइमंड का उप्रतन ओपला पहन सकते हैं नेलम के साथ में आप गोमेद भी धारन कर सकते हैं चोकि ग्रहों की आपस में शत्रुता भी है और आपस में मित्रता भी है जो ग्रह आपस में विरोधा भासी है जो ग्रह एक दूसरे से परम शत्रुता का भाव रखते हैं उन ग्रहों का रत्न एक साथ धारण नहीं करना चाहिए दोस्तों यह थी नीलम रतन के संब्द में एक छोटी सी जानकारी आशा करता हूँ गंगाराम जोतसी की बात आपको अच्छी लगी होगी यदि आपको मेरी बात अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें सेहर करें एंड सबस्क्राइब माई चाइनल मिलते हैं ऐसे ही शानदार जानकारी के साथ जल्दी ही मुस्कुराते हुए तब तक के लिए नमस्कार